Hi everyone, welcome to my channel. So आज का वीडियो होने वाला है एक Aline kurti की sleeve design पर। सो इस वीडियो में आप देखेंगे उसे क्रिएट करते हुए। सो वीडियो शुरू करते हैं।
सो, यहाँ पर मैंने लिया हुआ है ये टू मीटर लाइनिंग और ये थ्री मीटर। मैंने ये वाला मेज़रमेंट लिया हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग मेज़रमेंट ले सकते हो। सो, यहाँ पर मैंने लाइनिंग को कुछ इस तरह से रखा हुआ है। ये फोर फोल्ड है और उसकी लंबाई है थर्टी फाइव इंच। सो यहाँ पर मैं पहले लाइनिंग के ऊपर मार्क करूँगी। सो मैं यहाँ पर ले रही हूँ शोल्डर मेज़रमेंट। सो मेरा शोल्डर मेज़रमेंट है फोर्टीन इंच, तो उसका आधा आएगा सेवन इंच, तो हमें यहाँ पर सेवन इंच पर मार्क करना है। अब हमें शोल्डर से ही लेना है आर्म होल सेवन इंच पर। सो हम कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क कर देंगे। उसके साथ से ही आएगा बस्ट लाइन टेन पॉइंट फाइव पर और वेस्ट लाइन आएगा फोर्टीन इंच पर। उसके साथ से आएगा हिप लाइन ट्वेंटी वन पर। सो अब हमें ये सारे पॉइंट पर लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब लूँगी मैं राउंड मेज़रमेंट। आपका राउंड मेज़रमेंट जो भी हो आप उससे फोर से डिवाइड कीजिए। मेरा राउंड मेज़रमेंट है बस्ट एरिया का थर्टी फोर इंच, तो उसका आएगा एट पॉइंट फाइव और वेस्ट लाइन है थर्टी इंच, तो उसका आएगा सेवन पॉइंट फाइव और हिप लाइन है फोर्टी, तो उसका आएगा टेन इंच। सो अब लूँगी मैं यहाँ पर गले की मार्किंग। हमें फ्रंट एंड बैक के गले को साथ में मार्क कर देना है। सो उसकी विड्थ है थ्री पॉइंट फाइव और फ्रंट वाले गले की डीपनेस है फोर इंच और बैक वाले गले की डीपनेस है टू पॉइंट फाइव इंच। सो अब हमें यहाँ पर कुछ इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद हमें गले को ड्रॉ कर लेना है। सो कुछ इस तरह से हमें फ्रंट एंड बैक के दोनों गले को ड्रॉ कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने ये मार्किंग कर ली है। अब हमें यहाँ पर आर्म होल को भी ड्रॉ कर लेना है। सो अब हमें ये वाले पॉइंट को जोड़ देना है और यहाँ पर वन इंच कपड़ा छोड़ते हुए पूरा लाइन ड्रॉ कर लेना है और यहाँ पर नीचे की साइड कुछ इस तरह से उसे ड्रॉ कर लेना है ताकि ये कोना निकल जाए। सो यहाँ पर ये मार्किंग पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं उसे कट कर लूँगी। नीचे की ओर मैंने फैब्रिक को रखा हुआ है। अब दोनों को हमें साथ में कट कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मेरी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम गले को कट करेंगे। सो पहले हमें बैक वाले गले को कट करना है। सो उसके बाद हमें दोनों कपड़े को अलग कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मैंने ये फ्रंट वाले पार्ट को अलग कर लिया है। अब मैं उसे कट कर लूँगी।
सो कुछ इस तरह से मैं फ्रंट वाले पार्ट के गले को कट कर लूँगी। सो यहाँ पर मेरी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम उसे पिन अप करेंगे। सो कुछ इस तरह से हमें लाइनिंग के ऊपर ये फैब्रिक को रखना है। ये वाले कपड़े को हमें उल्टा रखना है और पूरे में पिन अप कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मैंने ये बीच में ड्रॉ किया हुआ है। अब हमें सिलाई कुछ इस तरह से करनी है, यहाँ से यहाँ तक। सो कुछ इस तरह से हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है और यहाँ पर सिलाई हो जाने के बाद यहाँ बीच में से उसे कट कर लेना है। सो कुछ इस तरह से ये मैंने पिन अप कर लिया है। अब हम स्लीव को कट करेंगे। सो कुछ इस तरह से मैंने स्लीव के लिए कपड़े को लिया हुआ है। उसकी लंबाई है टेन इंच। सो आपका आर्म होल जितना भी हो आप उसे आधा ले लीजिए। मेरा आर्म होल है सिक्सटीन इंच, तो उसका आधा आएगा एट इंच। तो यहाँ पर मैं एट इंच पर मार्क करूँगी। सो अब हमें ये वाले पॉइंट से यहाँ थ्री इंच पर मार्क करना है कुछ इस तरह से। अब हमें ये वाले पॉइंट से कुछ इस तरह से यहाँ तक ड्रॉ कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर ड्रॉ कर लूँगी। अब हमें नीचे वाले साइड पर मार्किंग करनी है। सो आपका जितना भी मेज़रमेंट है आप उसे आधा ले लीजिए। सो यहाँ पर मैं सिक्स इंच पर मार्क कर रही हूँ। अब हमें यहाँ से लाइन ड्रॉ कर लेना है। सो कुछ इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है और वन इंच कपड़ा छोड़ते हुए लाइन ड्रॉ कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने ये बिल्कुल सिंपल वे में मार्किंग कर ली है। अब हम उसे कट कर लेंगे। सो यहाँ पर हमारी नीचे की साइड में फ्रिल अटैच होगी, तो हम पहले फ्रिल को कट करेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से कपड़े को लिया हुआ है। ये एट फोल्ड है। अब हम उसकी मार्किंग करेंगे। यहाँ पर मुझे सिक्स इंच की फ्रिल चाहिए, तो मैं यहाँ से उसे सिक्स इंच पर मार्क करूँगी। तो कुछ इस तरह से मैं सिक्स इंच पर मार्क कर दूँगी। अब हमें यहाँ पर कोने तक हमें मेज़र करके देखना है कितना मेज़रमेंट है। सो कुछ इस तरह से यहाँ पर ये नाइन इंच आया हुआ है, तो हमें पूरे में नाइन इंच पर मार्क कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मैं पूरे में नाइन इंच पर मार्क कर दूँगी। अब हमें ये पॉइंट पर कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। सो अब ये थ्री इंच पर मार्किंग है, तो हमें पूरे में कुछ इस तरह से थ्री इंच पर मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर भी ड्रॉ कर लेना है। सो कुछ इस तरह से मैंने ये मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब मैं उसे कट कर लूँगी। सो कुछ इस तरह से मैंने फ्रिल की कटिंग कंप्लीट कर ली है। ये एट फोल्ड था, तो हमारा ये दो पीस कंप्लीट हो चुका है। सो यहाँ पर ये दो पीस रेडी हो चुके हैं। अब हमें यहाँ से उसे कट कर लेना है। सो मैं कुछ इस तरह से उसे कट कर लूँगी।
सो ये फ्रिल कुछ इस तरह से रेडी हो चुकी है। अब हमें उसे स्लीव में अटैच करना है। सो कुछ इस तरह से यहाँ पर रखते हुए उसे अटैच कर लूँगी। सो अब हम कुर्ती को स्टिच करेंगे। सो यहाँ पर हमें स्टिच करने से पहले यहाँ पर कोने पे डोरी को रखना है। सो कुछ इस तरह से मैंने ये डोरी को क्रिएट किया हुआ है। अब हमें यहाँ पर कुछ इस तरह से डोरी को रखना है। हमें डोरी को अंदर की साइड में रखना है कुछ इस तरह से। अब पूरे में कुछ इस तरह से सिलाई कर लेनी है यहाँ से यहाँ तक। सो यहाँ पर मेरी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं यहाँ से उसे बीच में से कट कर लूँगी। डोरी हमारी यहाँ अंदर की साइड में है। सो यहाँ पर मैंने ये स्टिच करके यहाँ उसे पलटा के सीधा कर लिया है। यहाँ पर अब हमें प्रेस कर लेना है। सो अब हमें ये वाले शोल्डर को इस वाले कपड़े के नीचे की साइड से यहाँ शोल्डर तक लेके जाना है। सो कपड़े को पहले कुछ इस तरह से फोल्ड करना है। पूरे कपड़े को कुछ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हमें ये सीधे वाले कपड़े के शोल्डर को नीचे की साइड से यहाँ शोल्डर तक लेके जाना है और पिन अप कर देना है। सो कुछ इस तरह से मैंने पिन अप कर लिया है। अब हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। सो यहाँ पर मैंने ये सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें कपड़े को पलटाते हुए सीधा कर लेना है। सो कुछ इस तरह से नीचे के सीधे कपड़े को पकड़ते हुए खींच देना है। सो ये सीधा हो जाएगा। इस वाले मेथड से हमारी सिलाई कुछ इस तरह से आती है नीचे की साइड में। सो यहाँ पर ये कुर्ती कुछ इस तरह से रेडी हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर स्लीव को अटैच करना है। सो उससे पहले हमें स्लीव को रेडी करना है। अब मैं यहाँ पर ये फ्रिल को यहाँ नीचे की साइड में अटैच कर दूँगी। सो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से उसे कंप्लीट कर लिया है। अब हमें यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच करना है यहाँ पर। सो कुछ इस तरह से मैंने ये कपड़े को लिया हुआ है। अब हमें ये कपड़े को कुछ इस तरह से फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हमें ये वाली स्ट्रिप को यहाँ पर रखते हुए अटैच कर देना है। ये स्ट्रिप के दोनों कोने पर हमें सिलाई कर लेनी है यहाँ पर। सो यहाँ पर मैंने ये दोनों स्लीव में स्ट्रिप को अटैच कर दिया है। अब हमें यहाँ पर बीचों बीच में बो को अटैच करना है। सो उससे पहले हम बो को क्रिएट करेंगे। सो यहाँ पर मैंने ये बो क्रिएट करने के लिए कपड़े को लिया हुआ है कुछ इस तरह से। आप अपने अकॉर्डिंग कपड़े को ले सकते हो। अब हमें ये वाले कपड़े को टू फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर हमें सिलाई कर देनी है कुछ इस तरह से। और ये बीच में हमें जगह छोड़ देनी है ताकि हम वहाँ से कपड़े को पलटाते हुए सीधा कर सके। अब मैं यहाँ पर ये दोनों कपड़े में सिलाई कर लूँगी। कुछ इस तरह से मैंने ये कपड़े को लिया हुआ है स्ट्रिप को रेडी करने के लिए। अब हमें ये कपड़े को कुछ इस तरह से टू फोल्ड कर लेना है। अब हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। सो कुछ इस तरह से मैंने ये चारों स्ट्रिप में सिलाई कर ली है। मैंने कुछ इस तरह के शेप में सिलाई की हुई है यहाँ से यहाँ तक, कुछ इस तरह से। अब हमें ये एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। सो अब मैं चारों स्ट्रिप में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लूँगी। सो कुछ इस तरह से हमें उसे कट कर लेना है।
सो अब हमें ये स्ट्रिप को पलटाते हुए सीधा कर लेना है। सो आप कुछ इस तरह से पतली स्टिक को ले लीजिए, उसकी हेल्प से आप उसे पलटाते हुए सीधा कर लीजिए। सो अब हमें यहाँ पर ये बंद वाली साइड से कुछ इस तरह से उसे सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद आप उसे प्रेस कर लीजिए। सो आपको ये कुछ इस तरह से ये स्ट्रिप मिल जाएगी। सो मैं कुछ इसी तरह से सारी स्ट्रिप को रेडी कर लूँगी। सो यहाँ पर मेरे ये चारों स्ट्रिप रेडी हैं। अब हम यहाँ पर बो को क्रिएट करेंगे। सो अब मैं ये वाले कपड़े को यहाँ से पलटाते हुए सीधा कर लूँगी कुछ इस तरह से। सो अब हमें ये वाले कपड़े को कुछ इस तरह से पकड़ना है बीचों बीच में। सो ये कुछ इस तरह से हमारा बो क्रिएट हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर नीडल एंड थ्रेड की हेल्प से यहाँ पर स्टिच कर लेना है। सो अब हमें कुछ इस तरह से कपड़े को लेना है और उसे फोल्ड कर लेना है। अब हमें ये वाले कपड़े को यहाँ पर रखना है। सो कुछ इस तरह से रखते हुए उसे स्टिच कर लेना है। हमें नीडल एंड थ्रेड से उसे हाथ से स्टिच कर लेना है। सो ये बो हमारा रेडी हो जाएगा। सो उसी प्रकार से मैंने यहाँ पर दोनों बो को रेडी कर लिए हैं। अब हमें ये स्ट्रिप को कुछ इस तरह से रखना है और उसके ऊपर हमें कुछ इस तरह से ये बो को रख देना है। सो अब मैं यहाँ पर उसे अटैच कर लूँगी। सो उसी प्रकार से हमें ये दोनों स्ट्रिप को रखना है कुछ इस तरह से और उसके ऊपर हमें ये बो को रखना है। सो अब मैं यहाँ पर नीडल एंड थ्रेड की हेल्प से उसे हाथ से स्टिच कर लूँगी। सो यहाँ पर मैंने उसे स्टिच कर लिया है। मैंने दोनों स्लीव में उसे स्टिच कर दिया है। सो यहाँ पर मेरी ये दोनों स्लीव रेडी हो चुकी हैं। अब हम ये स्लीव को कुर्ती में अटैच करेंगे। सो कुछ इस तरह से उसे रखते हुए मैं उसे अटैच कर दूँगी। सो अब हमें ये कुर्ती को कुछ इस तरह से रखना है और उसके ऊपर हमें स्लीव को उल्टा रखना है। अब हमें यहाँ पर ये पॉइंट टू पॉइंट मिलाते हुए उसे मैं सिलाई कर लूँगी। सो यहाँ पर मैंने ये स्लीव को अटैच कर दिया है। सो हमारी कुर्ती कुछ इस तरह से रेडी हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर साइड फिटिंग देनी है। दोनों साइड में साइड फिटिंग दे दूँगी। उसके बाद हमें यहाँ पर नीचे की साइड में हाफ इंच मोड़ते हुए सिलाई कर लेनी है। सो ये कुर्ती कुछ इस तरह से रेडी हो जाएगी। सो ये है कुर्ती का कंप्लीट लुक। आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.